नमस्कार मैं आसी स्पाठा का आप सभी का श्वाबत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में EPFO, SSA की जॉब, प्रोफाइल क्या है, आपको क्या वर्किंग करनी होती है क्या पोस्ट मिलता है आपका प्रोमोशन कितना होता है कितना समय लगता है सेलरी क्या है क्योंकि सब भी बच्चे पहली बात तो इसको जैसे ही वेकेंसी आई तो उनका यही काना था कि इसकी पोस्टिंग कहा होती है क्योंकि इसमें थोड़ा सा देखा जाए exam जो pattern है वो थोड़ा सा banking से है लेकिन इस बार जो exam है वो आपका NTA करा रही है ठीक है पहले IVPS खराय थी लेकिन अब NTA करा रही है तो इससे regarding sir ने एक वीडियो बनाई है उससे देख लिजेगा कि क्या क्या changes होने की संभावनाएं है बाकी रही कि इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप जब जाओगे तो आपका किस पर काम करना होगा ठीक है और अच्छा खासा पोस्ट है 2869 पोस्ट है जिने भी तयारी करना है फॉर्म भर दीजिए 27 तारिक से स्टार्ट हो जाएगा फॉर्म भरना और जिने एकदम दिखाऊंगा कि सेलरी कितनी आ रही है यहां पर यूपी में रहागे क्लर कोस्ट कि सर्फिस में हो वहां पर करक कि सलरी क्या है वह आप खुद देख लीजिए तो जिनने भी इपी ऑफ एससे की तयारी करना है वो परिक्षा प्लस एफ से बैच पर्चेस कर सकते हैं अभी offer price में यह सिर् 599 में पढ़ रहा है इसमें आपको हम पूरी की पूरी वीडियो क्लासे पांस टेस्ट पांस सेक्शनल टेस्ट देंगे और जितने भी टेस्ट होंगे उनकी PDF भी देंगे और समय समय पर आपको स्ट्रेजी बताएंगे कैसे इस एक्जाम को क्रेक करना है तो आगे बढ़ते हैं लोग सबसे पहले यह मैं आपको बता दूं कि सलरी से पहले आपको बता दें कि जॉब में आपका कैसा जॉब है ठीक है यह दिखान रखो कि इसकी जॉब है वो क्लर्क बेसिस पर है जो एससे आपको जितने भी प्रोविडियन्ट फंड से रिलेटेड जैसे मालो ईयो है इन्फोर्स्मेंट ओफिसर जो आपका निकला हुआ है अभी यूपीस्सी जिसको कराती है वो भी इप्याफो की वेकंसी है उन्हीं का हैल्प करना ही आपको कहीं ने कहीं और जो सीनियर आपके करने से होते हैं unka help या section officer होते हैं उनका help करना आपका काम होता है तो बेसीकली इतना जानौ कि खल ट्लर्क्ट जॉप है बस इतना है आपको करना है रही बात posting के कि ये posting कहां की जाती है पर तहां पर ध्यान रखो कि आपका पोस्टिंग जो होता है वह हेड़ क्वाटर पे नहीं होता है ठीक है हेड़ क्वाटर में नहीं होता है यह फिल्ड जो आपके फिल्ड ऑफिस है ना फिल्ड ऑफिस जिसको रीजनल ऑफिस बोलते हैं रीजनल ऑफिस में होगा ठीक है रीजन अब आते हैं posting तो आपको पता चल गई कि आपकी रिजनल में होगी ठीक है आपका UP का क्योंकि वहां पर cut off जोगा state wise बनेगा तो वहां पर state में आपका आपको पोस्टिंग दी जाएगी as a clerk post पे अब रही बात salary देख लेते हैं salary आपको कितना मिलेंगी क्यों यह और clerk के जॉब से बेटर है जैसे जूनियर असिस्टेंट जाओ यह भी एक डेक्स जॉब होता है UPT plus C में लेकिन वहां पर आपको salary maximum कितनी मिल जाएगी maximum आपको सकत 28,000 मिलती है ठीक है लेकिन अगर यहां पर बात करें तो यह पूरा का पूरा bank की तरह clerk वाली salary आपको यहां पर दी जा रही है जैसे bank में salary clerkों को मिलती है वैसे ही है यह salary slip है और यह देखो P band जो है इसका वो 500 से 22,200 है और grade पे 2800 है पहले यह grade पे कम था लेकिन बाद में इस से change कर दिया गया ठीक है यहां पर grade पे पहले 2400 का था अब 2800 कर दिया गया क्यूंकि इसके बाद 4 साल नोकरी करने बाद आपको 800 grade पे मिलता था ऐससे के ही लेकिन अब वो चेंज हो गया है अभी आपका जो पहला 29 क्यूंकि पेश्केल जो आपका होगा 29,200 वाला होगा तो basic पे आपका 29,200 होगा यह आपको clear दिख रहा होगा नहीं दिख रहा है तो थोड़ा समय इसको brightness कम कर दे रहा हूँ तो आपका basic जो होगा basic आपका जो बनेगा 29,200 आनेगा इस पे आपको महांगाई भदता जो डिया है इस समय कितना चला है 38% चला है डिया 38% लगा होगा यह 11 4,096 रुपया हो जाएगा फिर आपको यहाँ पर TPA परिवाहन भगता मिलता है ट्रेवलिंग एलोइंसे 2400 और जो यह एचारे है ना हाउस रेंट वाला यह आपका वैरी करता है X, Y और Z City में ठीक है तो X City सबसे टॉप मोस्ट है तो वहाँ टॉप मोस्ट का मैंने बताया ह आपको 5418 रुपया मिलेगा लेकिन जहीं बात यह है कि अगर आप कहीं रूम लेकर रह रहे हो तो 5400 में तो रूम मिलता नहीं है लेकिन उनके इसाब से यह इतना दिया जाता है आपको उसके बास से यहाँ पर आजाओ यहाँ पर आपको चिकिस्सा भगता भी मिलता है 2000 साइठ में डिक्षन होता है इन हैंड आपको कितना मिलता है वो देख लेकिन भी सिर्फ मात्र आपका क्या होता है जो पेँसन है तिक है जो पेंसन है वही आपका होता है 4030 रुपया और रहापÓhr कुछ चोचे और प्रोफेस्नल टेक्स होता है 25 रुपया यूनियन का और सस 905 रुपया है यह डिडेक्ट करने के बाद इन हैंड आपको सिलरी 44 के के अप्रोक्स मिलती है 44,793 ठीक है यह आपको मिलता है समझ में आ गया तो यह आपकी सेलरी बहुत अच्छी खासी सेलरी यह आपको इनिश्यल में जैसे जाओगे तो यह आपको सेलरी बनेगी और यह सेलरी स्लिप जनौरी की है आप देखोगे यहाँ पे लिखा हुआ है जनौरी 2023 ठीक है बाकी डीटल हटा दी गई है अब आती है इसमें कि सेलरी सर बतारी पροमोशन में हम कहां तक जा सकते हैं अससे के पर मोशन से हम कहां कहां जा सकते तो सबसे पहली बात कि अभी आपका जो 24-2800 ग्रेट पे है आपका इसके बाद SSA Social Security Assistant है आप इनके बाद से आपका जो प्रमोशन होगा इसके बाद तो आप सीधे बनेंगे क्या अभी आपका 2800 ग्रेट पे जीपी जो है आपका 2800 आप बनेंगे Senior SSA ठीक है Senior SSA बनेंगे और इसका ग्रेट पे आपका 2400 ग्रेट पे होता है ठीक है SIE वाला ग्रेट पे है आपका इसके बाद से जब आपका प्रमोशन होगा और यहां से यहां आने में आपको कम से कम 5-6 साल लग जाता है ठीक है 5-6 साल लग जाता है पहले और टाइम लगता था सीनियर बनने में लेकिन अभी 5-6 साल आपको लग जाएगा इसके बाद से अभी तक यह होता था कि इसी में से कुछ लोग जो है आपके प्रमोट होके 3 साल में कुछ लोगों का प्र और अब यह हो इसको हाटा के इसको क्या किया गया है इसे अब हाटा दिया जाएगा और आपका जो प्रोमोशन होगा वह या ओ पे होगा ठीक है अब EUAO क्या है अब इसका जो exam होता है न बच्चो इसका exam कुण कराता है UPSC कराता है आप देखे होगे अभी firm आया हुआ है enforcement officer और accountant officer और यहाँ पर जो आपका grade पे बनेगा वो 4800 grade पे बनेगा इसके बाद से जो अगला promotion आपका step होता है और यहाँ तक आने में भी आपको यहाँ से यहाँ तक आने में आप चले जाओगे लेकिन जरूरी नहीं है कि आपका promotion हो आगे पोस्ट खाली होगी तब हाँ आगे जब पोस्ट खाली होगी तो आपको मिलेगा क्या एपी एफसी एपी एफसी का पोस्ट मिलेगा और यह commissioner का पोस्ट होता है assistant provident fund commissioner ठीक है यह आपका पोस्ट मिलेगा और यह सबसे यहाँ तक तो बहुत पहुंच जाओगे बहुत जाओगे तो थोड़ा सा regional provident funds commissioner के पास पहुंच जाओगे ग्रेड टू पे ठीक है ग्रेड टू पर maximum जा सकते हो आप ssa से ठीक है अभी मैं दिखाओँगा कि आपका क्या है promotion hierarchy यह है देखो social security assistant है उसके बाद से senior ssa बनोगे जो आपका ब्याली सो ग्रेड पे पे आपका आएगा ठीक है पान से छे साल मान के चलो फिर section supervisor होता था आप इसको कहा गया है इसको merge कर दिया जाए इसी के साथ section supervisor होता था कुछ लोग बनते थे और ईयो एयो enforcement officer और accountant officer यह आपका बनते हैं यह आपका आपका 4800 ग्रेड पे हो जाएगा पे की जौब है आपकी अब आगे बढ़ती जाओगे तो आप बहुत पहुंच पाओगे retirement तक अपने तो आर पी एफसी तक पहुंच पाओगे grade 2 तक यह क्या रिजिनल प्रोविडियन फंड कमिशनल grade 2 तक यहीं तक आपका हो सकता है retirement हो जाए और बहुत होगा तो यहां हो सबसे इसमें EPFO में सबसे नीचे पोस्ट भारा जाता है आपका MTS से MTS के आगे आते हैं जिसे मान के चलो यहां पर मैं थोड़ा सा हिरेरिकल आपको समझाओं तो head office का एक job होता है एक field office का job होता है तो field office में जो आपको मिलता है जिसे MTS मिलेगा MTS की उपर आपको LDC होता है आपको LDC की उपर SSC होता है फिर यहां से आपका क्या हो जाएगा senior हो जाएगा senior SSC मिलेंगे तो यह चलता है head office वाले में ऐसा चलता है लेकिन field वाले में इसमें जबाओगे इसमें खुड़ा अलग चलता है इस वाले में जब आओगे इसमें आपका क्या है head office में MTS है MTS के बास आपको LDC होंगे यहाँ पर UDC आता है ठीक है upper division clerk upper division clerk का field office में जो regional office है वहाँ पर उनका work नहीं होता है उनका work head office में होता है तो यह ध्यान रखेगा जिसको head office वैसे यह निकलता नहीं है यह इसकी वेकेंसी आपको promotion के through ही होती है ठीक है उसके बास से यहाँ पर जो बनता है वह assistant आता है head office में head office में एससे की जगह assistant आता है और इसकी जो न्युक्ति होती है यह कहा जाए SSC से होती है head office में ठीक यह च्यालीस सो provident fund commissioner यह आपका क्या होता है कि जो जोन के office होते है जो जोन और office होते है उसका head होता है ठीक तो यह आपके promotion के आपका math reasoning और English यही है अगर और pre come marks कोई भी आपका मेंस में जोड़ा नहीं जाएगा सिर्फ screening टेस्ट है मेंस में आप अच्छे से मेनद कर लेजे selection पका हो जाएगा आपको पूरी strategy इसकी बताई जाएगी कैसे आप तयारी करो ताकि आपका मेंस में selection हो जाए तो यह तो रही आपकी पूरा EPFO SSA की job profile यदि आपको किसी भी कोई भी समस्या है तो आप इस video के comment में जरूर बताईएगा इसी के साथ मैं आप सभी से विदा ल आप